हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब। एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और आज की इस वीडियो में आपको क्लास ट्वेल्थ physics चैप्टर जो आपका फाइव चल रहा है उसमें से तीन defrence यहाँ पर आपका क्लियर होने वाला है। पहला defrence मेरे बच्चों विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र में, ठीक है। दूसरा जो defrence है क्षण चुंबक और धारावाही परिनालिका में, और तीसरा जो है अच्छी स्थिति और निरक्षीय स्थिति में। तीनों defrence एक साथ करेंगे ताकि कम समय में आप लोग सीख पाए प्यारे बच्चों, ठीक है। तो शुरू करते हैं सबसे पहले अपना विद्युत क्षेत्र रेखा और चुंबकीय क्षेत्र रेखा में defrence. तो थोड़ा बहुत मैं आपको बेसिक बता दूं प्यारे बच्चों, जो विद्युत क्षेत्र रेखा है वो आपका कोई भी मान लीजिए एक प्लस क्यू आवेश है, यहाँ पर मान के चलता हूँ एक प्लस क्यू है और एक माइनस क्यू है, ये दो आपके पास आवेश हैं और इन आवेशों के बीच जो बल लगता है उसे हम कूलाम्ब आकर्षण बल कहते हैं, ये आपको पता है प्यारे बच्चों। और यदि आपके पास एक चुंबक है, एक आपके पास चुंबक है, यहाँ पर मान के चलता हूँ एन है और एक एस है, ये चुंबक है, तब इसमें जो विद्युत क्षेत्र रेखाएं या चुंबक चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं कैसे चलती हैं, तो जो विद्युत क्षेत्र रेखाएं होती हैं प्लस से निकलती हैं और माइनस पर समाप्त होती हैं, प्लस से निकलती हैं और माइनस पर समाप्त होती हैं, प्लस से निकलती हैं माइनस पर समाप्त होती हैं। लेकिन प्यारे बच्चों जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एन से निकलती हैं और एस पे समाप्त होती हैं, एन से निकलती हैं एस पर समाप्त होती हैं, दोनों ओर ऐसे, ठीक है। ये आपका है ना, ये वक्र है, एक काल्पनिक वक्र होता है जहां पर एकांक उत्तरी ध्रुव गमन कर सकता है प्यारे बच्चों, उसे हम कहते हैं क्या, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं। मतलब वह काल्पनिक वक्र जहां एकांक उत्तरी ध्रुव गमन कर सके उसे हम कहेंगे चुंबकीय क्षेत्र रेखा, और वह काल्पनिक वक्र जहां एकांक आवेश गमन कर सकता है उसे हम कहते हैं प्यारे बच्चों विद्युत क्षेत्र रेखा। वह काल्पनिक वक्र है ना, वह काल्पनिक वक्र जहां एकांक आवेश गमन कर सकता है उसे हम कहेंगे चुंबकीय क्षेत्र रेखा, और वह काल्पनिक वक्र जहां एकांक उत्तरी ध्रुव गमन कर सकता है उसे कहते हैं प्यारे बच्चों चुंबकीय क्षेत्र रेखा। तो विद्युत क्षेत्र रेखा आवेश के मतलब प्लस क्यू आवेश से निकलता है और माइनस क्यू आवेश पर समाप्त होता है। यदि हम बात करें प्यारे बच्चों कि यदि चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत क्षेत्र रेखा में यदि अंदर यानी किसी चालक के अंदर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एस से एन की ओर चलती हैं, एस से एन की ओर चलती हैं, कहां से, एस से एन की ओर चलती हैं, लेकिन प्यारे बच्चों जो आपका चालक होता है उसमें विद्युत क्षेत्र रेखाएं अंदर नहीं चलती। इसी कारण से प्यारे बच्चों ये एक बंद वक्र का निर्माण कर लेता है, जबकि ये एक खुला वक्र का निर्माण करता है। यदि आप थोड़ा बेसिक समझ गए तो defrence रटने की जरूरत ही नहीं है, defrence रटा नहीं जाता, मात्र समझा जाता है। हमने कहा प्यारे बच्चों जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं कहां से निकलती हैं, एन से निकलती हैं और एस पर चलती हैं, एस पर समाप्त होती हैं, लेकिन वहीं पर विद्युत क्षेत्र रेखाएं प्लस क्यू से निकल करके माइनस क्यू पर समाप्त होती हैं। एक defrence तो यही हो गया। दूसरा ये हो गया प्यारे बच्चों कि जो विद्युत क्षेत्र रेखाएं हैं वो अंदर चालक के अंदर गमन नहीं करती, लेकिन चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं जो होती हैं वो अंदर चालक के अंदर यानी चुंबक के अंदर एस से एन की ओर गमन करती हैं। तो विद्युत क्षेत्र रेखा बंद वक्र नहीं बनाएगी क्योंकि अंदर गमन ही नहीं करती, लेकिन चुंबकीय क्षेत्र रेखा वहीं पर बंद वक्र का निर्माण करती है। ओके प्यारे बच्चों, क्लियर हो गया। चलिए फटाफट अंतर देख लेते हैं, तीन अंतर है। तो विद्युत क्षेत्र रेखाएं खुला वक्र बनाती हैं, ये धन आवेश से प्रारंभ होकर ऋण आवेश पर समाप्त हो जाती हैं, खुला वक्र बनाती है, बंद वक्र नहीं, खुला वक्र यानी खुला रहता है, ठीक है, चीजें क्लियर है। और जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं बंद वक्र बनाती है क्योंकि बाहर भी एन से एस की ओर और अंदर एस से एन की ओर, इसलिए बंद वक्र बन जाता है। चुंबकीय क्षेत्र रेखा में बंद वक्र बनता है, लेकिन विद्युत क्षेत्र रेखा में बंद वक्र नहीं बनता, खुला वक्र बनता है। क्लियर है? ये क्षेत्र रेखाएं चालक के अंदर विद्यमान नहीं रहती। दूसरा डिफरेंस है, विद्युत क्षेत्र रेखा चालक के अंदर माइनस क्यू से प्लस क्यू की ओर गमन नहीं करती। यदि कोई खोखला चालक हो जाए उसके अंदर आवेश शून्य होता है, इसलिए उसके अंदर तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी शून्य होगी। लेकिन चुंबकीय क्षेत्र रेखा की बात करें तो चालक के अंदर यानी चुंबक के अंदर प्यारे बच्चों एस से एन की ओर रेखाएं गमन करती हैं। तीसरा है, ये खुला वक्र बनाती है और ये बंद वक्र बनाती है, बस ज्यादा डिफरेंस है ही नहीं प्यारे बच्चों, कुछ भी नहीं है ज्यादा डिफरेंस। ओके, अब बात कर लेते हैं क्षण चुंबक और परिनालिका में। और क्षण चुंबक परिनालिका की बात करें प्यारे बच्चों तो इनमें समानताएं पाई जाती है और असमानता, यानी कुछ समानता भी है और असमानता भी है, इसलिए तो आपको चर्चा करना है, पहले समानता चर्चा करना है फिर असमानता। देखिए चुंबक वही होगा जिसमें दो ध्रुव होंगे और धारावाही परिनालिका भी एक चुंबक की भांति कार्य करता है, इसलिए इसमें भी दो ध्रुव होंगे। चुंबक का एक परिभाषा ही है प्यारे बच्चों कि ऐसा पदार्थ जो किसी चुंबकीय पदार्थ को अपनी ओर आकर्षित करता है वो चुंबक कहलाता है, यानी जिसमें चुंबकत्व का गुण यानी किसी पदार्थ को आकर्षित करने का गुण पाया जाता है उसे हम कहते हैं चुंबक। सिंपल है। क्षण चुंबक क्या होता है? एन और एस पोल होंगे। चुंबक का एक प्रॉपर्टी सबसे महत्वपूर्ण है कि चुंबक में एन और एस ध्रुव होंगे। यदि चुंबक में एन और एस ध्रुव नहीं है तो चुंबक नहीं कहलाएगा प्यारे बच्चों, समझने की कोशिश करें। कोई चुंबक यानी कोई पदार्थ चुंबक तभी कहलाएगा जब उसमें एन पोल और एस पोल दोनों होनी होनी चाहिए, मतलब नॉर्थ और साउथ दोनों पोल होना चाहिए तभी वो चुंबक कहलाएगा। जैसे क्षण चुंबक, तो क्षण चुंबक में दो ध्रुव होंगे एन और एस, ठीक है, एक उत्तरी ध्रुव और एक दक्षिणी ध्रुव। सेम धारावाही परिनालिका में भी प्यारे बच्चों दो ध्रुव होते हैं। ओके, तो ये समानता, समानता मतलब जो दोनों, दोनों में पाया जाएगा, क्षण चुंबक में भी और धारावाही परिनालिका में। तो जो ध्रुव है उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव क्षण चुंबक में भी पाया जाता है और धारावाही परिनालिका में भी पाया जाता है। यदि हम क्षण चुंबक को स्वतंत्रता पूर्वक लटका दें तो सदैव यह प्यारे बच्चों कहां ठहरता है? उत्तर और दक्षिण दिशा में ठहरता है। इसी प्रकार धारावाही परिनालिका को भी हम स्वतंत्रता पूर्वक लटका दें तो ये उत्तर और दक्षिण दिशा में ठहरता है। ठीक है, चुंबक का गुण आपको पता है कि सजातीय ध्रुवों में क्या होगा, सेम ध्रुव हो जाए तो प्रतिकर्षण होगा, सेम ध्रुव हो जाए तो प्रतिकर्षण हो जाए, लेकिन भैया अलग अलग ध्रुव हो, विजातीय ध्रुव होगा तो आकर्षण होगा। तो धारावाही परिनालिका में भी प्यारे बच्चों यदि सजातीय ध्रुव है तो प्रतिकर्षण होगा, एक दूसरे से दूर जाने की कोशिश करेंगे, लेकिन वहीं पर विजातीय ध्रुव है, विजातीय मतलब अलग अलग है तो उसमें आकर्षण होगा। तो धारावाही परिनालिका में सजातीय ध्रुवों में, सजातीय ध्रुवों में प्रतिकर्षण यानी सेम ध्रुव है तो प्रतिकर्षण, और प्यारे बच्चों अलग अलग ध्रुव है तो आकर्षण होता है। ठीक है, चौथा है आपका यह प्रेरण या प्रेक्षण की क्रिया प्रदर्शित करता है, यह भी प्रेरण की, प्रेरण होना चाहिए, प्रेक्षण नहीं। प्रेरण का मतलब क्या होता है, जैसे देखिए आप पढ़ाई नहीं कर रहे हैं लेकिन एक टीचर के पास पहुंचे, टीचर आपको मोटिवेट किया तो आप क्या करने लगे, पढ़ाई करने लग गए, तो ये हो जाता है प्रेरण। मतलब किसी के प्रभाव से चुंबक आपके पास रखा है और एक अनुचुंबकीय पदार्थ ला रहे हैं, मतलब जिसमें चुंबक, चुंबकत्व का गुण नहीं है, तो वो चुंबक के प्रभाव के कारण उसमें भी चुंबकत्व का गुण हो जाए तो ये प्रेरण कहला जाता है।
मतलब आप पढ़ाई नहीं कर रहे हो लेकिन किसी पढ़ने वाले बच्चे के साथ आप दोस्ती कर लो या कि किसी टीचर के पास चले जाओ तो आपके अंदर एक प्रेरणा उत्पन्न होगा कि हमें भी पढ़ना चाहिए। ये प्रेरणा की क्रिया कहलाती है प्यारे बच्चों, समझ रहे हैं ना। और यदि आप मान लीजिए किसी मूर्ख के पास जाते हैं तो फिर वहां पर क्या होगा, मूर्ख जैसे आपके अंदर प्रेरणा आएगी। जैसे कोई व्यक्ति घूम रहा है तो यही कहेगा अरे यार क्या पढ़ने में मजा है, जिंदगी में मजा यही है कि अपन लोग घूमें, अपन लोग मस्ती करें, जिंदगी दोबारा मिलने वाला नहीं है। ऐसे आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे प्यारे बच्चों, कहेंगे अरे यार जिंदगी एक बार मिली है, हमें तो ऐसे घूमने चाहिए, ये जो, ये जिंदगी जो है दोबारा हमें मजे लेने के लिए नहीं मिलेगी। लेकिन एक पढ़ने वाला बंदा ये कहेगा कि प्यारे भाई जिंदगी में पढ़ाई ही सब कुछ है, यदि हमने पढ़ाई कर लिया तो आगामी समय में हम जीवन में हमेशा खुश रहेंगे, कहीं ना कहीं हम एक निश्चित जी, जीवन में मतलब अपने गोल में सेटअप हो जाएंगे और अपना जो भी गोल है उसे हम प्राप्त कर लेंगे। लेकिन यदि आप निर्गुण व्यक्ति के पास जाएंगे तो फिर क्या होगा, तो ये सब प्रेरणा होता है, प्रेरणा, प्रेरित यानी दूसरे के प्रभाव से। तो प्यारे बच्चों क्षण चुंबक में भी आपका प्रेरण की क्रिया होता है, धारावाही परिनालिका में भी होता है। ओके, यह चुंबकीय पदार्थों को अपनी ओर आकर्षित करेगा। यदि अच्छा व्यक्ति है, यदि अच्छा व्यक्ति है तो आपको खुद ऑटोमेटिक उसके पास जाना पड़ेगा। कारण है उसके पास ऐसा गुण होता है कि वो आपको खींच लेगा अपने मधुर मधुर मीठे मीठे आवाजों से। तो यही चीज होता है प्यारे बच्चों आपके क्षण चुंबक में, यानी अनुचुंबकीय पदार्थ आ गया तो अपनी ओर आकर्षित कर लेगा। और धारावाही परिनालिका भी सेम गुण करता है ना, सेम गुण होता है, ये भी अपनी ओर आकर्षित करता है। अब बात कर लेते हैं असमानता यानी अंतर में थोड़ा सा। तो क्षण चुंबक के सिरों पर तीव्रता अधिकतम और मध्य में तीव्रता न्यूनतम होता है, लेकिन परिनालिका के अंदर प्रत्येक बिंदु पर तीव्रता एक समान होता है। अब थोड़ा क्षण चुंबक और परिनालिका मैं आपको समझा दूं कि क्षण चुंबक होता कैसे, परिनालिका कैसे होता, तब तो आप समझ पाओगे। जैसे प्यारे बच्चों आपके पास एक यहाँ पे क्षण चुंबक है, इसके एन ध्रुव और एस ध्रुव है, लेकिन परिनालिका ऐसा नहीं होता। परिनालिका मान लीजिए एक क्रोड है, मान लीजिए एक लोहे का क्रोड है प्यारे बच्चों, ऐसा एक क्रोड है, और इसमें भी तांबे का तार, विद्युत रुद्ध तार को हम लपेट देंगे, ऐसा तार लपेटेंगे ऐसा, तो ये बन जाएगा परिनालिका। ये परिनालिका बन रहा है, ठीक है, ये परिनालिका बन गया, और इसमें से धारा प्रवाहित करने के लिए दो तार निकले होते हैं, तो ये आपका परिनालिका है। तो इसके सभी भाग पर जो चुंबकीय क्षेत्र है वो समान होगा, लेकिन इसके ध्रुव भाग मतलब एन और एस पर अधिकतम होगा और बीच वाले भाग पर न्यूनतम होगा। ये चीज है, ये डिफरेंस है कि क्षण चुंबक के सिरों पर तीव्रता अधिकतम होती है प्यारे बच्चों, और मध्य भाग में तीव्रता न्यूनतम होती है। और जो परिनालिका होता है इसके प्रत्येक भाग पर तीव्रता एक समान होता है। ओके, और थोड़ी सी कम होती है सिरों पर। यहां पर देख सकते हैं कि परिनालिका के प्रत्येक बिंदु पर तीव्रता एक समान होती है, केवल सिरों पर थोड़ी सी कम होती है, थोड़ी सी कम होती है, ज्यादा नहीं। अगला डिफरेंस है कि इसका चुंबकत्व स्थायी होता है, मतलब क्षण चुंबक का चुंबकत्व होता है, स्थायी होता है, लेकिन इसका चुंबकत्व प्रवाहित धारा के मान पर निर्भर करता है। परिनालिका में चुंबकत्व तभी उत्पन्न होगा जब धारा प्रवाहित करेंगे। बोले ना, तांबे के तार को कुंडली बनाकर लपेट दी जाती है, बार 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 लपेट दिया जाएगा, तो मेरे बच्चों जैसे हम धारा प्रवाहित करेंगे, जितना धारा प्रवाहित करेंगे तो उसके चुंबकत्व का मान उतना ही बढ़ जाता है। इसके सिरों की ध्रुवता नियत रहती है, इसके सिरों की ध्रुवता धारा प्रवाह की दिशा पर निर्भर करती है, यानी धारा प्रवाहित करेंगे तब इसके सिरों की ध्रुवता डिपेंड करेगी। ये हो गया प्यारे बच्चों आपका मुख्य रूप से धारावाही परिनालिका और क्षण चुंबक में समानता असमानता। इसके बाद हम बात कर लेते हैं प्यारे बच्चों अच्छी स्थिति और निरक्षीय स्थिति की बात करें तो थोड़ा सा आपको अच्छी स्थिति और निरक्षीय स्थिति का फार्मूला यदि पता होगा तो यहां पर मैं आपको बता दूं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक क्षण चुंबक बनाते हैं प्यारे बच्चों, थोड़ा सा डिफरेंस समझेंगे। ये आपका क्षण चुंबक है, ये आपका क्षण चुंबक है, ये भी आपका क्षण चुंबक है। यदि अच्छी स्थिति की बात करें तो बिंदु जो होता है बढ़ाए गए अक्ष पर स्थित पर होता है। जैसे ये एन है, ये एस है, इसके यहाँ पर एक बिंदु हम यहाँ पर निकाल दें पी, तो यदि इसके अक्ष को हमने बढ़ाया तब ये जो अच्छी स्थिति कहलाएगा। लेकिन प्यारे बच्चों ये आपका अक्ष है, इसके लंबार्धक पर यदि बिंदु पी है तो ये कहलाता है निरक्षीय स्थिति, ठीक है। यहाँ पर हम दे देते हैं एन और एस, ठीक है। तब यहाँ पर आप एक डिफरेंस तो यही समझेंगे कि अच्छी स्थिति क्या कहलाता है, वह बिंदु जिस पर हमें चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है बढ़ाए गए अक्ष पर स्थित होता हो तो उसे कहते हैं अच्छी स्थिति। तीसरा डिफरेंस है अच्छी स्थिति और निरक्षीय स्थिति। तो वह बिंदु जिस पर हमें क्या निकालना होता है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालनी होती है, यदि बढ़ाए गए बढ़ाए गए अक्ष पर स्थित होता है तो उसे अच्छी स्थिति कहते हैं। और वह बिंदु जिस पर हमें तीव्रता निकालनी है यदि बढ़ाए गए सॉरी लंबार्धक पर स्थित होता है, यदि लंबार्धक पर स्थित होता है प्यारे बच्चों तो उसे कहते हैं हम क्या, निरक्षीय स्थिति। ओके, क्लियर है, समझ गए। दूसरा चीज ये है प्यारे बच्चों, यदि हम तीव्रता की बात करें तो ये अच्छी स्थिति के लिए होता है बी बराबर mu zero upon four pi into two M बटे आर क्यूब, और इसका होता है mu zero upon four pi M into R cube, ठीक है, ये हो गया। तो इनमें से क्या निष्कर्ष निकलता है, आप देख सकते हैं जो अच्छी स्थिति की जो तीव्रता है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, यहाँ पर दो का मल्टीप्लाई, यहाँ पे दो नहीं है, यानी अच्छी स्थिति पर जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है निरक्षीय स्थिति की तीव्रता से दुगुनी होती है। और यदि निरक्षीय स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की बात करें तो प्यारे बच्चों आधी होती है। क्लियर है ना। दूसरा डिफरेंस, पहला डिफरेंस तो आप लिख लोगे कि वह बिंदु जिस पर हमें चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी हो यदि बढ़ाए गए अक्ष पर, चुंबक के अक्ष पर स्थित होता है तो उसे हम अच्छी स्थिति कहते हैं। लेकिन वही यदि चुंबक के अक्ष के लंबार्धक पर स्थित होता है, ये लंबार्धक, लंबार्धक अक्ष पर स्थित होता है, उसे निरक्षीय कहते हैं। अच्छी स्थिति पर जो तीव्रता होती है निरक्षीय स्थिति की अपेक्षा दुगुनी होती है, समझ रहे हैं। और यदि हम प्यारे बच्चों निरक्षीय स्थिति की जो तीव्रता की बात करें तो अच्छी स्थिति के सापेक्ष आधी होती है। तो दो डिफरेंस तो आसानी से तैयार कर लिए आप। तीसरा डिफरेंस आपको तैयार करना अच्छी स्थिति में कि इस स्थिति में जो परिणामी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है चुंबकीय अक्ष में एस ध्रुव से एन ध्रुव की ओर होती है, ठीक है, एस ध्रुव से एन ध्रुव की ओर होती है। ये लिखना आपको, क्या लिखना मैं बोल रहा हूं कि अच्छी स्थिति में परिणामी चुंबकीय क्षेत्र की जो दिशा है चुंबकीय अक्ष के अनुदिश एस से एन की ओर होती है, लेकिन इसमें प्यारे बच्चों एन ध्रुव से एस ध्रुव की ओर होती है।
ठीक है, क्लियर है? तीन defrence ही आपको तैयार करना है। मैंने क्या कहा, इस स्थिति में परिणामी चुंबकीय क्षेत्र की जो दिशा है, चुंबकीय क्षेत्र के दिशा के मतलब अक्ष के एस से एन की ओर होती है, और यहाँ पर जो परिणामी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है चुंबकीय अक्ष के समांतर एन से एस की ओर होती है। कहाँ से? एन से एस की ओर होती है। ये तीन defrence. तो उम्मीद करता हूं आप लोग तीन defrence लिख लेंगे। और अच्छी स्थिति निरक्षीय स्थिति जैसे जैसे मैं बोला प्यारे बच्चों आप लिख लेना। कभी कभी पूछ दिया जाता है और रेयर कंडीशन पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट तो नहीं है बट आप लोग तैयार कर लेना। और हम पूरे टॉपिक्स को क्लियर करेंगे, कवर करेंगे, आप लोग चिंता ना करें। आप किसी भी स्टेट बोर्ड से हैं, आप बेहतर रूप से पढ़ाई करते रहें, हम आप लोगों के लिए बेहतर रूप से वीडियोज प्रोवाइड कराते रहेंगे। और आज की वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, और हाँ यदि नोट्स लेना है तो छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर कंटेक्ट करें। मेरा नंबर है छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर कंटेक्ट करें और प्रॉपर रूप से हैंड रिटन नोट्स प्राप्त करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।